नमस्कार दोस्तों welcome back to Ridaan's mom garden. तो दोस्तों, ये एक पौधा है जो सभी के घर में मिल जाता है। चाहे आप इसे जेड प्लांट की कहिए, एलिफेंट बुश कहिए या क्रसुला कहिए, ये सभी मिलते जुलते प्लांट है। और ये हालाँकि ये बहुत ही इजी ग्रोइंग प्लांट है, लो मेंटेनेंस प्लांट है, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोगों के घर में ये प्लांट नहीं चलता है। कहते हैं कि जेड प्लांट उनके यहाँ नहीं टिकता है। तो उसका मेन रीज़न जो है ये ओवर वाटरिंग होता है। और भी बहुत सारे रीजन्स है जिसकी वजह से ये प्लांट नहीं चलते हैं। तो आज मैं इसी पे वीडियो बनाई हूँ। तो दोस्तों आज आप प्लीज़ एंड तक बने रहिएगा। मैं सारे पॉइंट्स को मैं कवर करूँगी कि किस वजह से जो है ये प्लांट्स हमारे घर में नहीं टिकते हैं। तो आप एंड तक बने रहिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले है ओवर वाटरिंग और वाटर रिलेटेड प्रॉब्लम। दोस्तों कैसे पहचाने कि इसमें वाटर रिलेटेड प्रॉब्लम हुआ है, ओवर वाटरिंग है? तो इसके जो है लीव्स झड़ जाते हैं। अगर ज़्यादा वाटर हो जाए, आप प्लांट को ज़्यादा वाटर दे रहे हैं तो इसके लीफ जो है वो झड़ने लगते हैं। हल्का टच करेंगे तो भी वो गिर जाएँगे। इसमें देखिए जैसे इतना मैं कर रही हूँ फिर भी एक भी लीव्स नहीं गिरे हैं। इसमें वाटर का जो लेवल है, जितना इसको ज़रूरत है उतना दे रही हूँ मैं। इस वजह से जो है इसमें देखिए ये प्लांट मेरे काफ़ी हेल्दी है। अगर ओवर वाटरिंग हुआ तो हल्के हाथ से भी आप ऐसे लीफ टच करेंगे तो वो गिर जाएगा। और गमले में भी पूरा लीव्स गिरे हुए हैं, मतलब कि आपका प्लांट ओवर वाटरिंग का शिकार है। तो आप इसमें कम पानी दीजिए और इसमें मिट्टी में चेक कीजिए, अगर मिट्टी पूरा ड्राई हो गया है तभी इसमें पानी दीजिए, क्योंकि ये सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है और इसके लीव्स में ही पानी होता है और इसलिए इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। तो आप इसको ध्यान से पानी दीजिए, जितना इसको ज़रूरत है उतना ही इसमें पानी दीजिए। दूसरा है लैक ऑफ सनलाइट। दोस्तों इस प्लांट को आप फुल डे की सनलाइट में रखिए। अगर फुल डे की सनलाइट आप नहीं दे पा रहे, नहीं रख पा रहे ऐसे लोकेशन में, फिर भी इसको चार से पाँच घंटे की सनलाइट ज़रूर दीजिए, नहीं तो ये प्लांट जो है लैगी हो जाएगा। जैसे कि ये देखिए, ये ऐसे एक दो ब्रांचेस जो है वो ऐसे निकल आएँगे और ये लीव्स के बीच में भी काफ़ी गैप हो जाएगा। जैसे ये इसमें देखिए, इसमें बिल्कुल गैप नहीं है, बहुत घना है, लेकिन इसमें जो है देखिए, इसमें ये कितना गैप है। तो इसका मतलब ये है कि इसको सनलाइट की कमी हो रही है और ये जो है काफ़ी ये ब्रांचेस जो है लंबे तैयार करता है, ये ग्रो होते जाता है, जिधर रोशनी है उस तरफ ये जाता है कि इसको शायद सनलाइट मिल जाए। तो अगर ऐसा है इसके ब्रांचेस लैगी हो रहे हैं तो इसको फ़ौरन आप सनलाइट में रखिए, इसको सनलाइट की कमी हो रही है। और तीसरा रीज़न है लीव्स कभी-कभी जो है श्रिंक हो जाते हैं और उसका मेन रीज़न ये है कि पानी की कमी, क्योंकि दोस्तों हर प्लांट्स का अलग-अलग रिक्वायरमेंट होता है पानी का और अलग-अलग क्लाइमेट में होता है। जैसे कि समर में अगर आप कम पानी देंगे तो ये इसके लीव्स श्रिंक हो जाएंगे, और क्योंकि इन्वायरमेंट बहुत ड्राई होता है तो उस टाइम हमें पानी ज़्यादा देने चाहिए। और वही आदत रहता है तो हम मानसून में भी वैसे ही सेम पानी देते हैं, तो ये गलती करते हैं क्योंकि मानसून में टेम्परेचर ह्यूमिड इन्वायरमेंट में ह्यूमिड रहता है तो लीव्स जो है पानी एब्जॉर्ब कर लेता है, तो हमें मानसून में इसमें ज़्यादा पानी नहीं देने चाहिए। विंटर इसका डोरमेंट पीरियड रहता है तो विंटर में भी इसमें ज़्यादा पानी नहीं देने चाहिए। तो ये हमें क्लाइमेट देख के ही इसमें वाटरिंग करनी चाहिए। और फोर है ड्रास्टिक चेंज इन टेम्परेचर, जैसे कि बरसात है और काफ़ी पानी से पौधा आपका ख़राब हो रहा है तो इसको आपने इंडोर रख दिया या ऐसी जगह में रख दिया जहाँ पे रोशनी नहीं आ रही है। पहले धूप में रहता था, बारिश, हवा, ताज़ी हवाएं सब मिलता था, उसके बाद आपने इसको एकदम से इंडोर रख दिया या ऐसी जगह में रखा जहाँ पे रोज़ ताज़ा हवा नहीं मिल रहा है, तो ये जो है ये ड्रास्टिक चेंज हुआ, तो इसमें भी प्लांट ख़राब हो जाता है। और दूसरा है ये हैवी सॉइल। आप अपने प्लांट्स को कब हमेशा जो है वेल ड्रेन सॉइल तैयार कीजिए। इसमें मिट्टी में पानी नहीं रुकने चाहिए। अगर इसके मिट्टी में पानी रुक गया तो ये जड़ ख़राब हो जाता है, जड़ जो है सड़ने लगता है, उसकी वजह से नीचे से ही ये प्लांट ख़राब होगा। और प्लांट्स की मजबूती होती है उसके जड़ में। अगर जड़ ख़राब हो गया, उसमें कमज़ोर हो रहा है तो ब्रांचेस तो ख़राब होंगे ही, वो तो गिर ही जाएंगे। तो इसलिए जो है आपको इसमें वेल ड्रेन सॉइल तैयार करने होंगे। तो उसके लिए दोस्तों आप मिट्टी में रेत मिला दीजिए, इससे जो है पानी नहीं रुकेगा। जितना भी आप पानी देंगे, जितना प्लांट को चाहिए, जितना मिट्टी एब्जॉर्ब कर सकता है एब्जॉर्ब कर लेगा, बाकी सब निकल जाएगा। तो आप इसमें ज़रूर रेत मिलाइए। अगर ऐसा आपके गमले में मिट्टी है जिसमें पानी रुक रहा है तो मिट्टी आप फ़ौरन इसका चेंज कर दीजिए। और दोस्तों ओवर फर्टिलाइज़र भी होता है इसका मेन कारण, क्योंकि हम कहीं भी सुनते हैं कि ये फर्टिलाइज़र देने से प्लांट अच्छा होता है, ये दे दो वो दे दो, ऐसा नहीं है। रोज़ रोज़ कोई भी प्लांट को फर्टिलाइज़र नहीं देना चाहिए।
ये बहुत ही इजी टू ग्रोइंग प्लांट है, इसमें ज़्यादा फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। आप तीन चार महीने में एक बार इसको फर्टिलाइज़र दे दीजिए या फिर आप साल में दो बार फर्टिलाइज़ कर दें इस प्लांट को तो भी ये चल जाता है। इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है। यूरिया डीएपी तो इसको बिल्कुल भी मत दीजिए, कम फर्टिलाइज़र दीजिए। और दोस्तों ये प्लांट ज़्यादा आप इसको केयर करेंगे तो ये पक्का आपका ख़राब हो जाएगा। इसको ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं है। साल में दो बार खाद दे दीजिए और ये अपना आप ग्रो होते रहेगा। और दोस्तों अगला पॉइंट है इंसेक्ट अटैक। इसमें जो है दोस्तों मिलीबग का अटैक हो जाता है। तो अगर मिलीबग का अटैक हुआ है, एक दो हैं, तो आप उसको कॉटन से आप क्लीन कर सकते हैं या वाटर स्प्रे कर दीजिए, निकल जाते हैं। अगर ज़्यादा है तब आप इसमें सोप सॉल्यूशन स्प्रे कीजिए या नीम ऑयल स्प्रे कीजिए, क्योंकि ये मिलीबग्स जो है ये छोटे छोटे वाइट कलर के जो कीड़े होते हैं ये प्लांट्स के एपिकल टिप में, ये जो टिप है यहीं पे अटैक करते हैं। और जो है प्लांट्स हमारे यहीं से ग्रो होते हैं। अगर इसी में जो अटैक है तो फिर कैसे आगे प्लांट आगे बढ़ेगा। जैसे इंसान का ही गला दबा दिया जाएगा तो वो कैसे आगे सरवाइव करेगा। वही है ये एपिकल टिप में अगर कीड़े लग गए तो फिर जैसे इसमें है, देखिए यहाँ पे है, ये देखिए छोटा सा ये है मिलीबग्स। तो ये एपिकल टिप में ही अटैक करते हैं और इसके जितने भी मॉइस्चर है, न्यूट्रिएंट्स है, ये सब यूज कर लेते हैं, तो प्लांट्स आगे नहीं बढ़ पाता है। ये देखिए ये चल रहा है, तो ये मिलीबग है। आप अपने प्लांट्स को नीम ऑयल स्प्रे कीजिए या सोप सॉल्यूशन से स्प्रे करते रहिए ताकि ये ना लगे, आपके प्लांट को ख़राब ना करे। और दोस्तों लास्ट है एक्सेसिव रेन। जैसे कि अभी मानसून का सीज़न है और बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और प्लांट जो है ये मिट्टी हमेशा गीली है तो प्लांट आपका ख़राब हो सकता है। तो आप ऐसे जगह में रखिए अपने प्लांट को जहाँ पे ऊपर शेड हो, ताकि बरसात का पानी एनी टाइम इस पे ना पड़े। लेकिन ईस्ट फेसिंग में रखिए ताकि धूप इस पे डायरेक्ट पड़े, लेकिन बरसात के पानी से ये बचे। तो ऐसे शेड एरिया में रखिए। ऐसे ही दोस्तों ये मेरा काफ़ी ज़्यादा है मेरे पास पॉट और ये काफ़ी सालों से मेरे पास है ये प्लांट सब, जेड प्लांट। तो ये छोटे-छोटे टिप्स अगर फॉलो करते हैं तो जेड प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो होगा और सालों साल आपके Garden में बना रहेगा। और दोस्तों इसके जो है टोपियारा या बोनसाई भी तैयार कर सकते हैं, इसके मन, मन चाहा शेप आप दे सकते हैं। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आगे जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और ऐसे ही हमारी मुलाकात होती रहे। Thank you and happy gardening.